नमश्वार दोस्वों आप श्रवी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों केशे हैं आप श्रवी उमीद करते हैं कि मातारानी के श्रवाश्य आप श्रवी बहुत ये अच्छे होंगे दोस्तों आप शिबी को बता दे कि आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके राशी के बारे में दोस्तों आज का यह वीडियो आप शिबी के लिए बहुत ज़्यादा महत्पुन और बहुत ज़्यादा खाश रहने वाले हैं जिया दोसु यह शमय आप शबी की जुनकाल में बहुती महत्पुन शमय रहने वाले हैं कि दोसु हम आप शबी को विदा दे कि यह शमय आप शबी की जुनकाल में पांच बड़ी खुशकबरी आप शबी को मिलने वाली है जिया दोसों, और अगर इन्हें आप अपने हाँच से गवा देंगी, तो दोसों हम आप शिव को बिदा दें कि आप अभी ही नहीं, बलकि उमर भर तक पस्दाते रहेंगे जिया दोसों, यह शिमे इतना महत्पुन है कि आप यह शिमे कई शारे सच को जानपाएंगे कई इशारे सच को जानकर आप बिल्कुल ही चौक हो जाएंगे आप शिपी को बता दें कि पिछले शमय आप जिसके लिए लंबे समेशे तरश रहे थे दोस्तों वह शमय आपके लिए आ गया है और वह इशारे कारे आप शिपी को बनते हुए देखने को मिलेगा जिसके लिए आप पिछले शमय शिपी बहुत ज्यादा महिनत कर रहे है जे दोस्तों दोस्तों आप शिपी के जुनकाल में हम जानते ही कि पिछले कई शमय शिपी परिशानियां चली आ रहे है पिछले के इश्मे से आप शुपी के जुनकाल में प्रिशानियां अर्चने शमाप्त होने का नाम नहीं ले रहा है लेकिन दोस्तों हम आप शुपी को बदा दें कि आप शुपी के जुनकाल में ये शारी प्रिशानियां बिलकुल ही जड़ से शमाप्त होने वाली है जिया दोसों यहांश यह आप शुवी का भागे ओदय होने वाले ही जिया दोसों आपका किश्मत खुलने वाले ही आप शुवी को बता दें कि दोसों यह शुमे आप शुवी के किश्मत और भागे का लाब अगर आप उठाना चाहते हैं दोसों आजके इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मिशना करें और इन्हें बिल्कुल ही अंत तक ध्याश देखेगा जिए दोसों अगर आप आजके इस वीडियो को अंत तक बिल्कुल ही ध्याश देख लेंगे और दोसों अगर हम जो बात आप शुवी को बताने वाले हैं उन दोस्तों लेकिन दोस्तों हम और शीप को विदाब कि यह्षय में आप 17 भी को बताने वाले हैं दूस्तों यह गलतियां आपको अपने जिनकाल में बहुत ज़्यादा तो सत्व दोखा दिये हैं एक प्रकार्श करहें बहुत ज्यादा और अगर आप अंत तक देखेंगे तो दोसों जिद्रेवी प्रेशान आपके चारोर गिरा हुआ है दोसों वे इशारे खत्म हो जाएंगे जेया दोसों इसलिए दोसों हम आप श्युभी को बता देए कि आज के वीडियो को आप अंत तक जरूर देखेंगे अगर आप भगवान भूलिनात को सच्चे दिल से मानते हैं, तो दोस्टों कमेंट बाक्स में सच्चे मन से जय भूलिनात लिक कर चैनल को सुप्स्क्राइब कर लें दोस्तों भगवान भूलेनात का अशी मश्रबाद आप शबी को प्रयाप्त हो जाएगा आपकी जुनकाल में खुशियां ही खुशियां बर्शेंगी जी है दोस्तों सच्चे शर्दा से लिखिएगा और दोस्तों वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ही ना भूले जी है दोस्तों ताकि दोस्तों इस परकार की महत्पून जनकारियां आप तक शब्षे पहले पहुंश्रकी जी है दोस्तों तो आप शबी को बता दे कि दोस्तों आप शबी के जुनकाल में अब बदलाव होने के योग बन रहे है जी है दोस्तों आप शबी को बता दे कि आप जुनकाल में पिछले कईश में से समस्चेय चली आ रही है दोस्तों शब को दूर करने का हम इस वीडियो में उपाई को बताने वाले हैं और यह उपाई बहुत ही महत्पुन और बहुत ही शरल होगा जिसे दोस्तों आप शिव के जुनकाल में खुश्यों का माहौल घर पर वार बिल्कुल ही खुश हो जाएंगे और दोस्तों यह जो हम बताने वाले हैं बिल्कुल ही कारगर 100% शर्टी होगी जिए दोस्तों इने में आपको कोई भी रुपिया पेशा खर्च नहीं करना होगा बस आपको शावधनी रखना होगा और विदी के शाथ आपको का आप ईयां दोस्तों तो इस यां दोस्तों आप शार्ट चुनकाल में भी बड़े बदला वोने वाले हैं तो दोस्तों हमां आप शुपिय को बिदा द़ी कि आपके गुरु यस्मी आपके first IQ होने की कारद दोसके आप श्बी के जुनकाल में बड़ाब की शमा नहीं दिख रही है कि अगर आप उनमें मेहनत करेंगे तो दोसों आपका जुनकाल में आपको उतना शे अत्यधिक शिफलता मिलेगी जितना आप मेहनत कर रहे हैं और दोसों यह शमे भी वेशाई है बस शमे बहुत अच्छा है शमे का बरपूर शाथ मिलेगा थोड़ा शापको उनमेश यह मेहनत करना होगा और दोसों आप देखेंगे कि जिस शेतर में आपकार कर रहे हैं यह में आपको दुगनी लाब मिलेगी और दोसों जिस शेतर में आप हांत लगाएंगे वो कार याप शुवी का पूरा हो जाएगा जी हैं दोसों दोसों हम जानते हैं कि आप अपने जुनकाल में पिछले कई तरह की शमयश्याओं को देख रहे हैं, पिछले कई परकार की शमयश्याओं आप शुव के जुनकाल में आपने जेली भी हैं, जिया दोसों, सबसे पहला बात, जिसके लिए आपने हमेशा ही शायता परदान किया है, जिसके लिए आपके अपने ही लोग आपका शत्रू बनते जा रहे हैं जिसका आपने हमेशा ही भला चाहा है उनके लिए हमेशा ही अच्छे कार किये हैं और दोस्तों यश में वही लोग आपके लिए बहुती बुरा शावी दुमन रहा है बहुती बुरा दिख रहा है और बहुती बुरा भी बनते जा रहा है जिया दोस्तों याश्य में आप घर शे नहीं बलकि अपने ही लोगों के कारण प्रेशान है जिया दोस्तों आप शुबी को बता दे कि याश्य में आपके अपने ही लोग आपके लिए प्रेशानी का कारण है आपको पड़तारित कर रहा है जिया दोस्त तो आप शिवी को बता दी कि आप ने जिनको इज़त दी हैं जिनका आपने मान शمान किया है दोस्वों यह यह आश्मेर वही लोग है जो कि आपके आत्म शमान को ठेश्च मोँचा रहे हैं आपको दुखी कर रहे हैं जिया दोसुं और दोसुं आप अपने ही लोगों शेश में बहुत ज़्यादा दुखी है आपको रोजगार, कारोबार, वयपार में अपने ही लोगों शेश मैं शमयशाएं और अरचनें देखने को मिल रही है और शाधिशा दोसुं हम आप शेवी को अभी बता दी कि आप जितना मेहनत कर रहे हैं उतना आपको फल भी हाशिल नहीं हो पा रहा है आपके मेहनत के अनरूप आपको फल नहीं मिल पा रहा है आपके पास पेशे बिलकुल ही ठिकते नहीं है जिया दोसुं दोसुं आप मेहनत करते के जो भी थोड़ा बहुत पेशे कमाते हैं जो भी प यहां डोशा पंहिकनल होता शुर्ण नाधनादादाद क्यों अभी अपने जुनकाल में किसी नई चीओ की शुवात कर रहे हैं या फिर करना भी चाहते हैं तो दोस्तों आप शुब की जुनकाल में कुछ अचानक स्वाया होता है जैसे कि आपका कार्य बिगड़ जाता है जिया दोस्तों जिनके कारण दोस्तों आप अपने जुनकाल में तरक्की नहीं कर पा रहे हैं जिया दोस्तों इसलिए दोस्तों आपने जुनकाल में इतने परिशान हो चुके हैं लेगिन दोस्तों हम आप शुबी को बिदा दें कि आज के बाद आप शुबी के जु भी परिशानिया हैं, जो भी शमयशाए हैं, जो आपके शात लगतार चल रही थी, दोसों वो आप जड़ से ही शमाप्त होने वाले हैं, और दोसों जिवनकाल में आप बहुती बदलाव कोने वाले हैं, बस दोसों आपको कुछ बातों का बहुती महत्मुन तरिकेशि अपने ध्यान में रखना होगा दोस्वों जो भी बात हम आपको बताने वाले हैं जो भी शावदनिया हम आप शिबी को बताने वाले हैं बश अगर आप उन्हें ब्रत लेंगे तो दोस्वों आप शिबी का भाग और शमे दोनों का पूरा और पूरा श्यूग आपशिवी को मिलने वाले ही और हमेशा घरों की इस्तिक के करण आप यह उनकाल में तरक्यों को करेंगी जी हां दोस्तों मैं जानता हूं कि अभी आपकी रोजगार कारवर और वाइपार में बहुर ज्यादा मुश्यूपिते आ रही है कापी अर्चने आ रही है जी हां दोस्तों आपकी जिवनकाल में या शमश्याओं का शमाप्त होने का नाम ही नहीं ले रहा है जिनके गान दोस्तों आप शिवी का मन बिल्कुली कार में नहीं लगता है जिवन में दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा कश्च हो रहा है आप शिवी का दामपते जिवन भी यश में से सही से नहीं चल रहा है आपके पती पतनी के बीच रिष्टे में भी बहुत अच्छी अभी नहीं चल रही है जैसे दोस्तों पहले चलती थी बीच बीच में दोस्तों नौक जोंग भी हो रही है शादे सद आप शिवी को बिदा दें कि बहुँशा रिष्टे भी जातक है जिनके घर का मौहल भी अच्छा नहीं है घर में माता पिता भी शयोग नहीं करते हैं माता पिता का रिष्टा भी अच्छा नहीं चल पा रहा है जीहां दोस्तों शादे सद आप शिवी को बिदा दें कि यश्में आपके कुछ यसे भी रिष्टे ही जिनके बीच आप शिवी का मन मुठाव है और दोस्तों वो लोग आपको ही गलत ठहरा रहे हैं जीहां शादी शादा आप शिवी को बिदा दें कि जब आपका गलती नहीं होता है तो दोस्तों वह लोग आपको ही गलत कह देते हैं और हमेशा गलत साबित करने की कोशिश में ही लगते हैं जिहादोसों आपको कुछ अपने ही लोग हैं जो शत्रू की तरह तयार हो रहे हैं जिहादोसों और ये शत्रू बहुती शक्तिसाली भी बनते जा रहे हैं जिहादोसों आप शिपी को बता दें कि आपको यश में किशी पर भी अधिक भरुशार नहीं करना है जे दोसों नहीं किशी की शलाप पर चलना है नहीं किशी को शलाप देना है जे दोसों किशी पर भी दोसों यश में आपको आँख मुंद कर भरुशार नहीं करना चाहिए लेकिन दोस्तों हम आप शिवी को बदा दें कि थोड़ा शा अगर आप ध्यान देंगे थोड़ा शा अगर आप विचार करेंगे तो दोस्तों आप शिवी को शमझ में आएगा कि दोस्तों पहले का जो आपका शमय था कुछ साल पहले आप शबी का जो भी शमय चल रहा था वो दोस्तों यह शा बिल्कुल नहीं था पहले का शमय इस यह बहुत ही अच्छा था जे दोस्तों जो जहां पर आपने शब कुछ मेनेज भी किये हैं जो वह शमयाज हैं वे शमयाज खत्म हुई है लेकिन दूसरों कुष शानलोंश के आपसिवी के जुनकाल में शमयाज खत्म होने का नाम नहीं घर रहे है ध्या दोशतों हम आपसिवी को बता दे कि इस को प्रमांड में कुल जितनी भी राशयाहं के 12 राश्य मेशे सब्से जयादा जो दुखी राशी है सबसे यदा पीडित और सबसे यदा जो शंगर्श्र का सामना कर रहे है उजञाhmार देंकिन दोस्तों हम आप शभी को बिदा दी कि अब आप शभी की जुनकाल मैं यह फ्मेश्याएई खत्म होने वाली है कि दोस्वों आप शिवी के इशाथ भले ही शमयश्याय हो लेकिन दोस्वों आप शिवी की उपर धनकी देभी माता लक्षमी की विशेश किरपा रहती है जिया दोस्वों और दोष्डों आपकी जुन में हमेशा ही दोष्डों राजिवों का भी निर्मान मातालक्षमी करती है। जिन दोसों, आपकी जुन काल में जो भी कारे हैं, दोसों भी बिल्कुली कोई छोटी मोटी कारे नहीं, बलकि भी बड़ी कारे होते हैं, लेकिन दोसों शमे पर नहीं पूरा होने के कारण वह कारे छोटे लगते हैं. जिने दोस्तों आप शिवी को विदा दे कि आपके जीवन एक राजाओं की तरह होनी चाहिए लेकिन आप शे जाने अंजाने कुछ ऐसी गलतियां हो जाती है जिनके कार्ण दोस्तों मातालक्षमी ही आपसे रूट जाती है और दोस्तों आपका किश्मत खराब होने लगता है जिन से आपको भागय का भी शयोग नहीं मिल पाता है दोस्तों कुछ ऐसी गलतियां है जिने आपको आश्चि बिलकुल भी अपने जुनकाल में नहीं करना चाहिए दोस्तों इससे आप शिवी का भागय परबल हो जाएगा और भागय का पूरा पूरा शयोग आप शयोग को मिलने वाले हैं जिनसे दूस्त किशमत आपशिवी का चमक जाएगा जियां दोसों शाथिसा दूस्त हम आप को बताय दे कि या समें आपकर दो खुश्वरी मिलने वालिये लम्में शमे जो भी किराए के में रह रहे थे करे चींट यह नोले से पुरे होने वाले हैं आपके लिए अच्छा फिर्षबरी यह आपके लिए बहुत आट-च्या ठैक Megi शादिशा दोस्तों हम आप शिवी को बिदा दें कि पिछले कईश में से बहुत शादिशे जाता कें जो कि गाड़ी या फिर नयावाहन परफ्री घरने की शपना देख रहे थे जिहां दोस्तों और याश में आपका वह शपना भी सच हो सकता है जिहां दोस्तों कुछ जातकों की जुनकाल में लंबे शिमेशे खारबार रोजगार वैपार में घाटा ही घाटा देखने को मिलना था लेकिन दोस्तों आप शिवी को बदा दें कि याश में गरहों की जो इस्तिती है गरहों का जिशा राजियों का निर्मान है दोस्तों इन कर्दों 2ём लेंगे अपको गलतिया हैं इन्हें करना है जिनके कारण दोस्तों आफ कुल ये छोड़ देना है जिहन दोसुं तो दोसो आपि शभी को बता दी कि by इन बातों का द्यान रखेंगे तो दोसो आप शीवी को लाब मिलना शुरू हो जाएगा दोस्तों अगलीु खुशकबरी आप शिवी को मिनने वाली हैं आप शिवी के जुनकाल में वह है दोस्तों यश में इस्तरी और प्रूश लंबे शमेशी जो लोग नोकरी की तलाश कर रहे थे कॉंबिटिशन की तयारी कर रहे थे बार बार आप शिवी को शबलता हाथ नहीं लग रहे थी और शबलता हैं हाथ लग रहे थी तो दोस्तों यश में आप शिवी को बिदा दे की जुनकाल में आपको बहुत यची शम्भावना ही दिख रही है दोस्तों नोकरी के चितर में आपको नोकरी लगने की शम्भावने दिख रही है जो लोग कॉंबेट्शन की तयारी कर रहे है यश में परिक्षापल आप शिवी के पक्ष में आने की शम्भावने दिख रही है यश में इस्तरी और पुरुष दोनों को ही नोक्री लगने की पूरी-पूरी शमभ़ों नहीं दिख रही है जिहा दोस्तों शादे शाद आप शिवी को बदा दें जो भी जा तक बिदेश जाकर पढ़ाई करने की शोच रहे थे याप पढ़ाई का केशी का शपना था तो दोस्तों यश्मी आप शबी का वाँ शबना भी पूरा होने वाले हैं आप विदेश जाकर पड़ाई करने में भी शबल रहेंगे दोस्तों आपका यात्रा भी शबल रहेगा और श्रमी और भागी का आपको पूरा-पूरा वहाँ पर भी शयोग मिलेगा जी हां दोस्व, आप शिबी को बता दें, कि यश्य में आपके अपने ही लोग, आपके पीछे आपका टांग खिचने का कारी भी करेगा, जी हां दोस्व, जब आप बाहर जाएंगे या फिर कोई नया कारी करेंगे आप भी अच्छे अपने जुनकाल में रहेंगे, जी हां जी हां दोस्व, आपको इस बात का ध्यान रखना होगा, जी हां दोस्व, आपको इस बात का ध्यान रखना होगा, शबलता मिलने की शम्होने दिख रही है, इसलिए दोस्व, आप इन बातों का ध्यान रखें, दोस्व, अगली बार, जो लंबे शमेशी, कारवार रोजगार में अर्चने आ रही थी, जी हैं दोस्व, अगले बहुत शमेशी, बहुत सालों से, जिनकी जुनकाल में कारवा रुक गए थे, अर्चने ही, अर्चने मिल रहे थी, कारवार अच्छी तरके से नहीं चल रहे थे, या फिर यो कहे हैं तो दोस्व, जिनका कारवार शमाप्त हो गया था, तो दोस्व, यश्मेशी, आपको अपने जुनकाल में कुछ इसे उपाई करने होंगे, जिसे दोस् आपके आर्थिक सिति में लाब होने की शमाने बनने वाली है, यानि कि दोस्व, आपके जुब भी आर्थिक देती है, उन्हों शभी में आपको लाब मिलने वाले है, यश्मे कारवार शितर में, जुब भी रोजगार के शितर में है, उन्हों शभी को लाब मिलने की शमान आने वाले हैं शमी बहुत ये अच्छा है भागे का पूरा आप शिवी को शयोग मिलेगा जी है दोस्तों शादिस साथ दोस्तों आप शिवी को बदा दें कि याश में कुछ बेशिवी बदलाव आप शिवी के जुनकाल में होने वाले हैं जिनसे दोस्तों आप शिवी का बै की किमी नहुंगी जिएक रहीगा यह बहुत महत्पुन जर दोसुंवी जातक अपने जुनकाल में शिंगल है जो भी अपने इट काल में अपने प्रेम की तायारी में थी रफिर अपने प्रेम की तालाश कर रही थी दोस्तों यसमे आप आप शिभी का तालाश पूरा होने ओने वाले हैं एक अच्छा जिवन शातिय आप शिभी को मिलने वाली helfen जिनसे भी तुस्तों आप शबी की जुनकाल में बहुत अच्छे मोकी मिलेंगे बहुत इलाब मिलने वाले हैं शबन साथे के शर्यों से आप अपने जुनकाल में बहुत इबहतरिन बदलाव भी देख पाएंगे जिहां दोस्तों, शादी-शाद कुछ ऐसे जाते होंगे, जिनके जुनकाल में इस जीवन शाथी के कारण बहुत यच्छे-च्छे रास्ती मिल ले वाले हैं, जिनसे वे बहुत शारे बुरे कारी भी छोड़ देंगे, और जिनसे उन शबी का जीवन भी निखर जाएगा, ज जो भी प्रेम शमंद की शिरुवात किये हैं, उनके जुनकाल में प्रेम शमंद में अरचने शबी शमात हो जाएगी, जैंदोस्तों, तो इसलिए दोस्तों आपको इश्वात का ध्यान रखना होगा, यह आपके लिए बहुत ज़्यदा महत्पून है, शादिशा दोस्तों हम आकश्यव को बढा दें, कि यह में जो लोग पिचले कईश मेंशे, मातालक्ष्मी के लिए बहुत प्रातना कर रहे थी, उनके जुनकाल में मातालक्ष्मी का वास हण गया था, तो दोस्तों यह मातालक्ष्मी का शिरुदा आप शिरुदा में मिलने वाले हैं, जिनसे द दोस्वों हम आप शिवी को विदा दें कि यश्मी आप शिवी की जुनकाल में माता लक्ष्वी बनकर एक एशी इस्तरी आएगी जोगी दोस्वों माता लक्ष्मी ही होगी जिहां दोस्वों इनकी आनेशी आप शिवी की जुनकाल की बहुत शारी प्रिशानिया भी आप देवर को विदारते हैं तो दोस्तों यह मैं आपको अपने सिनियर कि शुरू हो ऍशाथ आप शुवी का प्रेम शंबन शुरू हो शकते हैं शादि साथ दोस्तों आप शिवी को बढ़ा दें कि यश में जो भी लोग बढ़ाए के चेतर में हैं तो दोस्तों यश में आप शिवी को बढ़ाए के भी चेतर में आपको कुछ इसे सयोगी होंगे जिनके शाद आप प्रेम में आशकते हैं जिया दो सुन, शादि शाद आप शिवी को बदादे कि कोई एशे का लोग होंगे जो company या फिर शतकारे श्रमन्दी जोब कर रहे होंगे, वहाँ पर भी वहुँआशे शेनियर अध्यकारे होंगे जिन से आप शिवी का दिल लगी हो शकता है, जिन से आप शिवी का प्रेम मज्ट शुरू हो शकता है जी दोसों लेकिन दोसों हम आप quaisय को बतादे कि जो भी नारी लोग है जो भी इस तरी वर्ण के वैक्ति है आप chiarी पोविडारदे कि आप खरी को हम यही रहे हैं, तो अच्छे सिरो रखें जांच परकशनी चाहिए कि दोस्तों कई जाता कैशे भी होते हैं पहले शेही शादिव श्यदा होते हैं और आपशी चुबाते हैं तो आपको एक शिला देना चाहूंगा कि विवायत व्यक्ति के प्रेम में आपको बिल्कुल भी नहीं पड़नी चाहिए आपको उन्षी दूरी बना कर रखने हैं जिहां दोस्तों यह आपके लिए बहुत ही भला होगा नहीं तो आप आगे चलकर बहुत हीज़ा पस्ताने वाले हैं आप शिवी को बिदा दें कि आपको रोना भी परशकता है जिहां दोस्तों शाद्य शादोस्तों हम आप शिवी को बिदा दें कि इनके कारन आप शिवी का जिवाँकाल पूरी तरश्य तबाह हो जाएगा पहले शेपतनी होगा उसके बच्चे भी होगे तो उसके भभुश भी खराब होगा उसका जीवन भी खराब होगा शिर्प आपकी वोजशी तो आप कभी भी अपने जुनकाल में आगे शुकी नहीं रह पाएंगे अगर यह गलतियां करेंगे जिहां दोसुम तो बिल्कुल थोड़ी बदनावी होने का भी कारण हो शकते हैं और फिर बदनामी होने का भी आप कारण बन शकती हैं जी हां दोसुम इनका शमोना दिख रहा है इसलिए इन बातों का ध्यानके शाथिसाथ यश्मी आपको प्रेम के बारे में थोड़ा बात को गुपत रखकर बातों को शाथ ही हर किशी को बताया ना करें जी अदोसों जो भी आपके शहिली है जिसके शाथ आप रहते हैं उटते बेटते उनको भी आपको बात नहीं बतानी है यश्मी थोड़ा बदनामी होने की शमोना भी देख रही है इसलिए आप इन बातों का देन रखें जो भी प्रेम में जाएंगे अपने प्रेम शमत की हरे के बातों को गुब्द बना कर रखें जी अदोस्तों जो लबश मेशे किशी के प्रेम में हैं उनके लिए यश्मी बहुत अच्छा है जो आप इजहार नहीं कर पा रहे हैं प्रस्ताव किशे की सामने नहीं रख पा रहे हैं तो शम आपके लिए पक्ष में होंगे इस बात का दियान के क्योंकि शमे का भरपूर आप शिबी को शवी को शहयोग मिलने वाले हैं अगर दोस्तों पहले शेहिख प्रेमी प्रेमी का बन invented रहने वाले हैं बाहर गुमने जाने का भी योग बन रहे हैं थोड़ा शहारे दोस्तों यह श्मी यौन शुक भी आप शुबी को मिलने की शुमाने दिख रही है, लेकिन आपको एक बात का विश्य ध्यान रखना होगा, अगर प्रेमी प्रेमी का बाहर गुमने का प्लान कर रहे हैं, तो अच्छे से अच्छे जगह का ही जुनाव करें, नहीं तो थोड़ी शी को इदर उदर बिल्कुल भी नहीं जाना है, जिसलिए आपका बदनामी हो, जिहां दोस्तों, इसलिए आप इस बात का ध्यान रखें, यह श्मी आप शुबी के जुनकाल में बदनामी शे थोड़ा शा भचना होगा, और लोगों को नजर रखना होगा, जिहां दोस्तों, नहीं तो यह श्मी आपका फोटो वीडियो बरूशकता है, और यह श्मी आप वायरल भी होशकते हैं, इसलिए दोस्तों इस बात का आप ध्यान रखें, शादे शादे शाद आप शिवी को बदा दें, कि यह श्मी भागे हर छितर में आप शिवी का शात देगा, लेकिन इ श्मी आप के लिए बहतर है, गर आप इस बहतर श्मे का उप्योग नहीं करेंगे, तो दोस्तों इप फिर वी आपका कर्म बूरा हो जाएगा, इसलिए यह श्मी आपको अपने जनुकाल में, अपने कर्म में मिलने वाले फलों को बिलकुल भी नतरनाज नहीं करना होगा, यानि कि दोस्तों, शमे शमे पर आपको हर मेहनत करना होगा, जो कि दोस्तों आपके लिए जरूरी है, तभी आप शिवी को सबलता मिलेगा, जियां दोस्तों, बश आपको मेहनत करना होगा, घर्शन निकलना होगा, जो कारे की शुरुआत करना चाहरे हैं, कारे की शुरुआ आपको भागी का पूरा पूरा शात नहीं मिलेगा. इसलिए दोसों हम आप शुपी को यह बात बता रहे हैं. जे दोसों, आपके कारोवार में बठाएं आ रही है. रुजगार में कई बार आपको घाटा मिल रहा है. कोई भी नई करवार की शुरुआत कर रहे हैं तो दोस्वों उनमें छोड़ा मोटा बदाएं जरूरी आता है मतल्लक्षमी को आश्वी आप शुबी को रुष्ट करना बिल्कुल ही बंद कर देना होगा तब ही दोस्वों आप शुबी को अपने रोजगार में कारवार में शभी जगों में लाब मिले वाले हैं जरूरी आप शुबी को बता दे कि आपको अपने घर में जो भी ओरते उन्हों शभी का शमान करना है शमान शुरू कर देना है जरूरी अगर आप औरतों के शाद अच्छा वेवार करेंगी औरतों के दिल में अपनी जगा बनाएंगे अच्छे भावनाएं से उनके शाद बात करेंगी शबशे पहले आपको अपने घर के औरतों का बिल्कुल ही अप्शमान देना है जरूरी उन्हों उनके उपर आपको बिल्कुल ही ध्यान देना होगा क्योंकि दोस्वव आप शुव yapıyor को बिदा दें कि औरत में मातर लक्षमी का वाष्ट होता है जयनो से जो अत्यशास में और हिंदू धन में भी औरतों को देवी मा कहते हैं जये दोस्वव अतना होता है इसलिए इस बात के श्रठी चें नहीं होता है दोस्तों उनके घर में धन का अगमन नहीं होता हुए वक्ति धनशी हमेशा ही परिशान होता है चाहे कितना भी धन उनके जुनकाल में आ जाए धनशे वह बिल्कुल ही परिशान रहता है जी हां दोस्तों चाहे आप कितने भी बड़े रोज़कार कारबार कर रह देगा नहीं इसलिए दोस्तों आपको अपने जुनकाल में मोरतों कैसात लुक्त करना है अगर आपने जुनकाल में बहु बैटीे दिश्स माज़ की को दोarm को हुँ इस्तरी ना है जी आदो सुन आपका जीवान बिल्कुल हो जाएगा और यह बात तय है रोजगार में घाता बिल्कुल भी नहीं आएंगी धन में आप शुबी का बिरिद्धी हो जाएगा और धन से जुड़ी जो भी शुबी बदाएं चल रही है उन शुबी से आप सभी को चुटका उतार देते हैं जी आदो सुन बाहर के गुष्ये उनी के उपर उतार देते हैं इंशान अपने जुन में कभी शुखी नहीं रहता है जी आदो सुन वह वह इंशान अपने जुन काल में हमेशा दोखी ही रहता है शर्व परतम आप शुबी को यह फर्ज बनता है कि घर के प पतनी और बच्चे को कुछ नहीं रखता है वह इंशान नहीं इलकुल पशु की शमान होता है उसका शारा का शारा जो भी कारे है जो भी मेहनत है वह व्यर्थ हो जाता है इसलिए दोस्तों आप शिबी को यह बात का ध्यान रखना है कि अपनी एक्षाएं पूरी नहीं करना ह तो कोई बात नहीं लेकिन दोस्तों अपने बच्चों अपने पत्नी का अक्षाएं आपको पूरी करना है इसलिए दोस्तों आप शिबी के जुनकाल में शुक और शमर्दी आएंगी जिया दोस्तों अपने बच्चों को अच्चे सिक्चा नहीं दे सकते हैं तो आप लाशी की जातक एशय होते हैं छोटी बच्चों के उपर निगार ढालते हैं एशा इन्सान झिवर वर प्रब्राइशान रहता एशा इंसान को नरक में भी जगा नहीं मिलता है च्छोटे बच्चों के उपर गलत निगार डानना भूछ ल하겠습니다 नहीं करना है दोसों इशा बहुत ही बड़ा पाप लगता है कहते हैं कि कल्यू का शब्षे बड़ा पाप यही है चेह दोसों इशाकार कभी भी इंशान को नहीं करना चाहिए अगला बात जो दोसों जीवन में प्रिशानी का कारण बनता है बेवजा किशी बच्चे को प्रि पशो किसी भी वक्चिव को आप चीश भी भाइशान करना है चाहिए दोस्व वह suggestedę přिकी स्कॉद 깃शान हो हुए और भी किसी हमने नहीं बनाए है तो धियान रखेंगा कि यह भगवान नहीं हर चीज को बनाकर इस प्रीथ्वी पर बेच-थी इसलिए आपको वगवान की बनाई हुए किसी भी जिव जनतु पर आपको अपना गुश्या नहीं डालना है नहीं उसको परिशान करना है। जिए दोस्तों, आप शुव को विदा दें कि अगर आपके पास कुछ है तो दोस्तों आपको उन्हें खिला दें। अगर आपके पास चमता नहीं है, खिलाने के चमता नहीं है तो दोस्तों आपको मारना पिड़ना नहीं है, उन्हें परिशान करना बिल्कुल भी नहीं है। जाएंगी इस बात की गैरेंटी है। जियां दोस्तों, तो दोस्तों उमीद करतें कि आज को यह विडियो आप शिवी को पुशन आया है। तो दोस्तों विडियो को लाइक किजिएगा, शियर किजिएगा, शाती चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। धन्यवाद आप शिवी का दिन शुब हो, मंगल मैं हो।